नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको हम बताएंगे ampicillin capsule के बारे में। ampicillin capsule के बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखना। अगर दोस्तों हम बात करें कि भाई ये जो ampicillin है ये आखिरकार है क्या, तो दोस्तों ampicillin एक एंटीबायोटिक medicine है जो कि दोस्तों पेनिसिलिन ग्रुप की है। वहीं पे अगर हम बात करें तो ये medicine बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण को ठीक करने के लिए उपयोग की जाती है। अगर बात करें कि मेडिकल स्टोर पे ये दवाई आपको किन नेमों से मिल जाती है, तो दोस्तों ampicillin दवाई का मूल नेम है। मेडिकल स्टोर पे ये आपको campicillin, इसका कैप्सूल आता है, वो मिल जाता है, जो कि 250 mg और 500 mg की स्ट्रेंथ में इजीली मिल जाता है। बात करें प्राइस के बारे में तो दोस्तों जो इसका 250 मिलीग्राम वाला कैप्सूल है वो तकरीबन 40 रुपए की एमआरपी पे आपको मिल जाता है। जो इसका 500 मिलीग्राम वाला कैप्सूल है वो आपको तकरीबन 80 रुपए की एमआरपी पे 10 कैप्सूल दोस्तों मिल जाते हैं। अब दोस्तों आपको हम बताते हैं कि भाई ये जो कैप्सूल है आखिरकार किस किस कंडीशन में पेशेंट को दिया जाता है, तो वीडियो को ध्यान से देखते रहें। दोस्तों सबसे पहला जो इसका उपयोग है वह है रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, यानी कि भाई अगर आपके श्वसन तंत्र से जुड़ा किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया है तो उस कंडीशन में ये कैप्सूल काफ़ी ज़्यादा कारगर है। जैसे कि एक कंडीशन है दोस्तों निमोनिया, मान लीजिए किसी के निमोनिया हो जाता है तो उस कंडीशन में इस कैप्सूल को वहां पर दिया जाता है तो काफ़ी ज़्यादा पेशेंट को रिलीफ मिलता है। अगली जो कंडीशन है वह है दोस्तों यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, जिसको शॉर्ट फॉर्म में यूटीआई इन्फेक्शन बोलते हैं। अगर आपके मान लीजिए अब यूरिनरी ट्रैक्ट की अगर हम बात करें तो इसमें आपके किडनी शामिल हैं, यूरेटर्स शामिल है, साथ ही साथ ब्लैडर और दोस्तों यूरेथ्रा। अगर इनमें किसी भी प्रकार का जो है इन्फेक्शन हो जाता है तो वहां पर यह कैप्सूल काफ़ी ज़्यादा कारगर है, वहां पे ये कैप्सूल डॉक्टर देते हैं। इसके अलावा दोस्तों ampicillin capsule का उपयोग अगर कोई पेशेंट है जिसको स्किन और सॉफ्ट टिश्यू से रिलेटेड किसी प्रकार का जो है इन्फेक्शन हो गया हो बैक्टीरिया से, तो उस कंडीशन में भी ये कैप्सूल काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है। साथ ही दोस्तों एक कंडीशन है, जानी मानी है, फेमस कंडीशन है, टाइफाइड फीवर। अगर कोई पेशेंट है जिसको टाइफाइड फीवर हो गया हो तो उस कंडीशन में दोस्तों ये कैप्सूल काफ़ी ज़्यादा जो है फायदेमंद है, रामबाण इलाज है। अगर बात करें दोस्तों तो टाइफाइड फीवर में पेशेंट जो है के वीकनेस बहुत लगती है, पेट में दर्द होता है, साथ ही साथ दोस्तों जो है उसके सर में दर्द होना, डायरिया की समस्या होना या कॉन्स्टिपेशन की समस्या होना, तो ये सारी दिक्कतें होती हैं, तब दोस्तों जो है इसका उपयोग वहां पर किया जाता है, काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है। साथ ही साथ दोस्तों थ्रॉट इन्फेक्शन, मान लीजिए कि गले से रिलेटेड आपके किसी प्रकार की प्रॉब्लम हो जाती है, बैक्टीरिया से संक्रमण हो जाता है, जैसे कि भाई जब भी आप खाना खाते हैं, खाना को निगलते समय दर्द होता है यहाँ पे गले में, ठीक है, या फिर जो है बोलते वक्त दर्द होता है गले में, गले में कोई छाला या फिर फुंसी हो गया है बैक्टीरिया के कारण, जो है इन्फेक्शन के कारण, तो वहाँ पर डॉक्टर इसका उपयोग करते हैं और काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है। साथ ही साथ दोस्तों कानों से रिलेटेड प्रॉब्लम हो जाना, यानी कि कान में दर्द होना, कान में जो है पस वगैरह का रिसाव होना, तो उस कंडीशन में भी ये कैप्सूल काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है। साथ ही साथ दोस्तों आपके नोज़ यानी कि नाक से रिलेटेड किसी प्रकार का इन्फेक्शन है या फिर दोस्तों आपके साइनस इन्फेक्शन है, तो उस कंडीशन में ये कैप्सूल वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद है। साथ ही साथ दोस्तों इसका उपयोग बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस को ठीक करने के लिए भी किया जाता है। तो यही है इसके उपयोग। और भी दोस्तों डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के अनुसार अलग-अलग कंडीशन में इसका उपयोग कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि भाई इस कैप्सूल को यूज़ कैसे करना है और दोस्तों इसका डोज कितना दिया जाता है पेशेंट को। तो यूज़ करने का तरीका भाई ये है कि इसको आपको जो है खाली पेट उपयोग करना रहता है और साथ ही साथ दोस्तों इस कैप्सूल को जो है दिन में दो बार सुबह शाम लेने की सलाह डॉक्टर दे सकते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें डोज के बारे में तो दोस्तों जो है अडल्ट के लिए जो इसका 250 मिलीग्राम वाला कैप्सूल और पाँच, 500 मिलीग्राम वाला कैप्सूल है, ये ज़्यादातर जो है डॉक्टर पेशेंट को देते हैं, वैसे पेशेंट की कंडीशन पे डिपेंड करता है। अब बात कर लेते हैं कि भाई साइड इफेक्ट क्या-क्या देखने को मिल सकते हैं। तो साइड इफेक्ट में जैसे कि आपके बॉडी पे रैश होना या फिर जो है वॉमिटिंग होना, उल्टी जो है होना, साथ ही साथ एलर्जिक रिएक्शन होना, नोजिया की समस्या होना, डायरिया हो जाना, यही इसके कॉमन साइड इफेक्ट हैं दोस्तों। इसके अलावा इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इसलिए कोई भी साइड इफेक्ट आपको दिखाई देता है तो इस दवाई को फर्दर उपयोग नहीं करना है। साथ ही आपको अपने डॉक्टर से संपर्क करना है ताकि इसकी जगह पे आपको कोई दूसरी बेहतर दवाई दी जा सके। अब आपको बताते हैं कि भाई ये जो दवाई है क्या ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स और जो प्रेग्नेंट वुमेन है वो भी ले सकती हैं? तो हाँ दोस्तों बिल्कुल ले सकती हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। वहीं पे अगर हम बात करें तो जिन लोगों को इस दवाई से एलर्जी है वो लोग इसका उपयोग ना करें। और साथ ही साथ दोस्तों मान लीजिए जिन लोगों को जो है किडनी से रिलेटेड जो है किसी प्रकार की प्रॉब्लम है तो वो लोग भी इसका उपयोग ना करें। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो ampicillin capsule के ऊपर। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही अगर आप अपने YouTube channel simple pharmacy study पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।